करते हैं कारिक्ष्यम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्वदर्शी तंत रामपाल जी महाराज सत लोग आश्रम बर्वाला जिला हिसार हरियाना बनाम हंता देश पंत के प्रमुक संद श्री सत पाल जी महाराज पंजाबी बाग बिल्ली के विचार गीता ज्यान दता है दैचायर के सलोग 34 में जिस तत्वदर्शी संत के पास जागर तत्वदर्शी पहचान क्या है तत्वदर्शी महापुरुष जो श्रोतिय ब्रमिनिष्टों हो उनकी पहचान यह जिसे आपने देखा होगा सूरी है और आप कहें सूरी की क्या पहचान है तो सूरी जब चमकेगा तो सारे समसार को दिखेगा जो ज्यान की चर्चा करते हैं वो तत्युदर्शी जो महापुरुष होते हैं तत्युकों जानते हैं वो तत्युकी ही बात करेंगे वो और दाएंबाएं की बात नहीं करेंगे जो तत्युकी बात करेंगे और आपको तत् चीनी के बारे में बहुत कुछ कहता रहूं पर आपको मिठास का नभव नहीं होगा पर आपकी जिभ्या पर जब चीनी रखी जाएगी तो आपको मिठास का नभव हो जाएगा फिर मुझे कहने की ज़रूत नहीं है ऐसे ही तत्वदर्शी महापुरुष जो होते हैं जब उस पर चाहे हैं तो पहली की सिभ्या पर जो पर चाहा गया है कहा कहा सुनी कि है नहीं देखा देखी बात दुलह दुलहन मिल पड़े फिकी बढ़ी बात तो संसार की बढ़ा ठीक हो जाती है और आत्मा प्रमात्मा का योग को जूदी आप देते आं वहां आ आपको अपने ग आपको शरोत्य प्रमिश्ट कहा men कि शास्त्रों के आधार पर वे यह आधार पर सद्गुरु ज्यान देते हैं शास्त्रों द्वारा प्रति पाधित इसलिए उनको सोत्य प्रमिश्ट कहते है अभी आप बी आपने सुने हनसादेश पंत के प्रमोग संथ श्री सत्पाल जी महराज पंजाबी बाग दिल्ली के विचार आए अब जानते हैं जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज सतलोग आश्रम बर्वाला जिला हिसार हर्याना के विचार श्री सत्पाल जी महराज जीशे परसंड किया गया कि तत्व दर्शी संत की क्या पैचान है ये सविकार करते हैं कि तत्व दर्शी संत वो होगा जो सदगरंथों के अनुसार ग्यान देगा और वगती विधी बताएगा अब सदगरंथों में कौन सी विधी है और कौन सा ग्यान है जिससे सिरी सत्पाल जी और सिरी हंस जी महराज जो उनके पुझ्य गुर्देव जी थे और सिरी प्रेम रावज जी जो अमरिका के अंदर अधिकतर रहते हैं जो उनके छोटे वाई हैं ये सास्तर विधी ते आकर मनमाना आचन कर रहे हैं और सास्तर विर्द ग्यान दे रहे हैं श्री ये कौन सा मंतर देते हैं हंस मंतर श्री मद्भुद बगवद गीता में कहीं पर वरनित नहीं है वेदों में कहीं पर वरनित नहीं है कि ये इस नाम से जीव का मोक्स होगा और देखिएगा गीत सिर्मत भगत गीता हमें कौन सा मंतर जाब करने को कहते हैं और ये कौन सा जाब कराते रहें के पुझे गुर्देव जी इन्हीं के पुष्टकों से देखिएगा ये बिल्कुल सही है कि तत्वद अफसी संत जो होगा वो सास्तरों के अनुकूल ही साधना बताएगा क्योंकि हमारे सद्गरंथ एक बगती मारक का सिलेबस है पठ़्े कर्म है और गुरू कौन होते हैं ये टीचर है अध्यात्मिक गुरू है अध्यात्मिक टीचर है स्परिच्वल टीचर है और टीचर का कर्तव होता है कि वो अपने स्टूडेंट्स को अकॉर्डिंग टू दासलेबस पड़ावे वो सही है इस दास ने इन सभी पंथों को खूब खंगाल कर देखा खूब टटोला इनकी बगती और इनके ग्यान को आज तक दासलेबस जिनके भी इतिहास पड़े हैं इनकी अनवहों पड़े हैं किसी का भी ज्ञान और किसी की भी साधना सद्गरण्थों के अनुकुल नहीं है इसे सिद्ध है कि ये टीचर नहीं है इनका मारग इनका पंथ ठीक नहीं है इन्होंने सद्गरंथों का आधार मानकर सद्गरंथों के विप्रित ग्यान बताया है तो अब पुन्यात्माओं से मुझदास का निवेदन है कि आप जी सभी कू मारग पर जा रहे हो और आप जी को चाहिए कि आप इस दास के वचनों पर पुनर विचार करें मुझदास के इस प्रियतन को आलोचना ना समझे एक महाप्रोबकार का कारिये है जो कभी किसी युग में ही ऐसा कोई संत आता है जो सच्ची कहता है सच्छो वर्स पहले परमिश्वर स्वहम आये थे कबीर जी कासी बना रसम है उन्हों ने ये सच्चा ग्यान हमारे हित्म कहा था लेकिन इन नकली गुरूओं ने संतों ने आचारियों और संक्राचारियों ने उस यथारत ग्यान को हम तक आने नहीं दिया और परमेश्वर कबीर जी का बहुत जुरूद करा दिया उनको बहुत यातनाएं दी परंतु वो परमात्मा थे वो किसी भी उनके प्रियतन से मारे नहीं गए बहुत जुलूद किये उन्होंने और परमात्मा कबीर जी कहा करते थे कि ये सभी संत और याचारियों और संक्राचारियों तुम्हें जानक जाती में जुलहा जाती में परगट है और उससे में केवल सास्त्रों को पढ़ने कादिकार केवल एक ब्राह्मन वो वरग को था और सभी सद्गर्थ संस्क्रित बासा में लिपिबद थे तो उससे में इन नकली गुरूँओं की आचारियों और संक्राचारियों और मंडलेस्वरों की या दाल गल गई इस पॉइंट पर के कबीर जी ऐस सिक्सित है ये सद्गर्थों को नहीं जानते ये पढ़े ही नहीं है तो हमने यही मान लिया कि सचमुच जो ग्यान सद्गर्थों में वो सकते है और कबीर जी सद्गर्थ नहीं पढ़ सकते इसलिए इनका ग्यान सास्तर अनुकुल नहीं हो सकता तो ये हमारी बहुत भारी भूल थी ग्यान कोई अक्सर ग्यान से नहीं होता अक्सर ग्यान तो एक बासा विसेश का ही होता है और भासा का कारिये है अपने विचारों को दूसरे तक पहुचाना वो किसी भी भासा में हो वो यचार्च ग्यान हो चाहे वो संसकर्थ भासा में हो चाहे वो इंगलिस लेंग्वेज में हो चाए वो पञजाबी में हो या अपनी मातर भाथा या लोकल अकसेत्रिय भाथा में हो ज्ञान सरेष्ट हो तो परमेश्वर कबीर जी ने एक शींपल लेंग्वेज में एक साधान भाथा मोही सद्गरंतों वाला यथार्थ ज्ञान बोला था जिसको जन साधान आसानीशे समझ सकता है वो ग्यान आदनिय दरमदास साहिव जी ने परमपुज्य कबीर परमेश्वर जी के दोरा बोले गए ग्यान को लिपिबद किया था जो आज हमारे पास कबीर सागर, कबीर साकियों, कबीर बीजक कबीर दोहावली, कबीर सब्दावली आधी के नाम से कई गरंथुक लब्द है और उनके अंदर परमात्मा ने वही ग्यान वर्नित किया है जो हमारे पवितर वेदों में, पवितर पुराणों में, पवितर स्रीमत भबुद गीता बाइबल और कुराण में, जो आज विदमान है तो पुन्यात्माओं एक तो इससे हमें ये सिद्ध हो गया कबीर जी ऐ सिक्षित हो तेवे सब सद्गरंथों का ग्यान जानते थे और सद्गरंथों, वेदों और गीता में जो ग्यान नहीं है उससे भी आगे का जानते थे तो वो प्रमात्मा है जैसे शिरीमत भगुद गीता अध्धाय नमबर चैर के स्लोक नमबर चौँटीस में कहा है कि उस तत्वग्यान को तो तत्वदर्सी संतों के पास जाकर समझ उनको डंडवत परनाम करने से और कपट छोड़ कर उन से परसंद करने से वो तत्वदर्सी संत तुझे तत्वग्यान का उपदेश कराएंगे वो तत्वग्यान कौन सा है गीता ध्याय नमबर चैर के ही स्लोक नमबर बत्तीस में सपष्ट किया है कि सचीदा नंद गन ब्रम की वानी में यहां इन्होंने अन्वाद गल्द कर दिया ब्रमने सब्द का अर्थ इन्होंने वेद कर दिया ब्रमने मुखे का अर्थ अन्वाद करता उन्होंने गल्द कर दिया इन्होंने वेद की वानी लिख दिया वेद वाला ग्यान तो गीता ग्यान दाता बोल ही रहा है उसने तो कहा कि इन वेदों से भी और गीता में मैं जो ग्यान दे रहा हूँ इससे भी हटकर है कोई ग्यान वो तत्व ग्यान है तो यह इन्होंने ब्रह्मने मुखे का अर्थ कर दिया वेद की वाणी यहां करना चाहिए था यानि सचीदानन्द गंबर्म के मुख से उच्रित वाणी में विस्तार के साथ धार्मे की यगों का ग्यान यानि अन्ष्ठानों की जानकारी दी गई है और उसको जानने के बाद फिर प्रानी सभी कर्मों से छुटकारा पा जाता है तो वो तत्व ग्यान गीता ग्यान ताता ने कहा कि वो कोई अन्य ग्यान है और उससे गीता ग्यान दाता भी प्रीचित नहीं है इसी परकारी दुरवेदग जाये नंबर 40 के सलोक नंबर 10 से लेकर 13 में सबश्च किया है कि कोई तो प्रमात्मा को संभवात कहता संभवात माने उत्पन होने वाला जैसे स्री राम और स्री करसंजी के रूप में और कोई इसको ऐसंभवात यानि उत्पन ही नहीं होता वो निराकार है तो उसमें लिखा है कि वो जनम लेता है या नहीं लेता है वो साकार है या निराकार है इसकी जानकारी वो तत्व दर्शी संत बतावेंगे उन से सुनो इससे दोग्या कि वेद ग्यान दाता भी उस तत्व ग्यान से ऐ प्रीचित है फिर विद्वान और अविद्वान की प्रिवासा बताते हुए यजुरुवेद अज्जाय नमबर 40 के और सलोक नमबर 11 से लेकर 13 तक सफष्ट किया है कि कोई तो जिसको अक्सर ग्यान हो गया उसको विद्वान कह देते हैं और जो एविद्वान जिसके पास अक्सर ग्यान नहीं है उसको एविद्वान कह देते हैं विद्वान और एविद्वान की जानकारी भी वो तत्व दर्सी संथ बताऊंगे उन से सुनो तो पुन्यात्माओं ये दास है वो तत्व दर्सी संथ जो सर्वे सास्तरों के अनुकुल ग्यान देता है और सर्वस सद्गरंथों के नुसार बग्ती की विधी बताता है अब आप सिक्सित हैं सद्गरंथ हमारे पास उपलब्ध है और आपके उपर ऐसी मेर की है वगवान ने कि आप अपने घर बैठे इन सद्गरंथों के दरसन कर सकते हो प्रोजेक्टर के मादम से यहां हम सद्ग्सिंग में भी दिखाते हैं और टीवी के मादम से सीडी के मादम से पुष्टकों के दवारा उनके सब रेफरेंस फोटोकोपियां लगा लगा कर आपके पास भेज रहे हैं तो आप जिन वो सद्गरंथ ख्रीदन की भी हो सकता ना पड़े और फिर भी ऐविस्वास होता है तो अवस्थे देखें और उनको मिलाएं और फिर अपना वो पंथ अपना वो मारग जिस दिसा में आप जा रहे हो अपने सास्तर अनुकूल कर लो इसमें बुधी मता है अब जैसे कोई विक्ती सफर कर रहा है और वो कह रहा है कि मैं दिल्ली जा रहा हूँ इसार से चले है इसार से कोई दिल्ली जा रहा है अर्याना से और वो पहुँच रहा है सिर्सा सिर्षा से आगे को जा रहा है और उससे कोई पूछ रहा है आप कहां जा रहे हो वो कहता है मैं दिल्ली जा रहा हूँ दूसरा जा रहा है जोधपुर की तरफ वो भी कह रहा है मैं दिल्ली जा रहा हूँ कोई जा रहा है दर लुद्याना साइड में यहां हिसार से और उससे कोई पूछता है कि आप कहां जा रहे हो कि मैं दिल्ली जा रहा हूं तो पुन्यात्मा उन यात्रियों को कोई ये कह दे कि आपका मारग ठीक नहीं है आपकी दिशा ठीक नहीं है आप गलत जा रहे हो तो क्या करना चाहिए उनको उनको तुरंट रुख जाना चाहिए उसी स्थान पर और उसका खूब निर्ख्षिन करे एक दो चार दस से खूब बुच्छे और फिर आगे सफर करे और किसी जैसे एक समस्या और आ गई है कि हम ऐसे मार्ग दरसकों के फसगे सब वही गलत जिसा ही बता रहे हैं गलत जिसा को सही बता रहे हैं तो उसकी लिए जैसी एक विक्ती कह रहा है कि मार्ग ठीक नहीं है और दस कह रहे हैं कि नहीं यह सही जा रहा है तो उस यात्री को ये विश्वास हो जाएगा उन दसों के जूट पर क्योंकि उनकी मातरा अठीक है और दूसरा अकेला एक ये कह रहा है कि नहीं आप गलत जा रहे हो तो उसे ये तू पूछे कि आप गलत क्यों बता रहे हो ये सबी कह रहे हैं मैं ठीक जा रहा हूँ उसका पर्मान मांगए उस तैंए और वो हित ऐसी है तो आपको पर्मान भी देगा अब जैसे मैप है मान चितर वो विक्ति यदि आपको मान चितर पस्षिद कर देता है कि आप यहां खड़े हैं और दिल्ली ये है और आप इसार से चले हो इसार यहां पर है और आप जा रहे हो इदर लुध्याना यह आगे लुध्याना देखो यह आपके रोड़ पर लुध्याना लिखा है और आप यहाँ खड़े हो आप आए हिसार से हो हिसार से दिल्ली इदर है तो फिर वो दस के दस जूटे से धो जाने चाहिए उनको ट्याग देना चाहिए कि दूठ बोल रहे और फिर अपने देशा ठीक करके आ जाना चाहिए फिर दूसरी समझ चाहिए आती है सरदालों के सामने कि हमने दस वरस होगे उपजेश ले रखाया उनसे हमने बीश वरस होगे हम वापस इधर कैसे आएं आपके यहां कैसे नाम लें जो सती साथ ना बताता है हमारे उस इतनी समय का क्या होगा वो तो विर्थ हो गया अब जैसे इसार से कोई यातरी चला अपनी मोटर गाड़ी में और वो पहुंच गया सिरसा जाना था दिल्ली तो वो 90 किलो मेटर गलत चला गया और वहां उसको की बचाता है कि आप गलत आ गयो अब ऐसा कोई मूरक नहीं होगा ये कहे कि मेरे इस 90 किलो मेटर में चल पड़ा इसका क्या होगा अब कैसे वापस जाओ ये कोई ये बुदी मान विक्ति ये बात नहीं कर सकता है कती बालक कर सकता है जिसको कोई भी ग्यान नहीं उस मारक का तो उसका वो अपने अब समझ जाएगा कि सच मुच गलत आ गया और तुरंट मुड जाएगा वापस आना ही पढ़ेगा तभी मंजिल पर जा सकता है अगर उस नब्बे किलोमेटर को देखता रहा है वापस नहीं आ तो वहीं बैठा रहेगा मंजिल तक नहीं पहुंच सकता तो ऐसी दसा आज वरतवान में दास देख रहा है उन सरदालूँ की जो इन अकली पंथों में फसे पड़े है इन अकली संतों के पास फसे पड़े दो दो तिन तिन पी डिवरबाद होगी अब उनको सही दिशा बताई जाती है और मैप दिखाए जाते है मैप हमारे सद्गरंथ इन में परमान दिखाए जाते है का आप गलत दिशा पर जा रहे हो तो उनको विश्वास नहीं हो रहा और उनकी जूटों पर नराधार बातों पर बिलकुल विश्वास किये बैठे हैं समर्पीत हैं क्योंकि वहां जितना भी उनका ग्रूप बन गया है कोई भी इन पंथों का जो दास ने नाम लिया है जैसे राधा स्वामी पंथ जैगुर देव पंथ ये नरंकारी पंथ अन्सादेश वालों का पंथ ये बालियोगी स्वर जी और बाल बगवान के हैं से सत्वाल जी अंतराज जी इनके पिता जी थे इनका पंथ और नरंकारी पंथ बिर माकुमारी पंथ ये जितने भी संत हैं इनके लाखों की संख्या में आई करोडों की संख्या में और वो आपस में डिसकस करते हैं और अपने ही गुरू से पूछते हैं वो तो पहली दिख बरष्ट है और वो सभी आपका गुरूप दिख बरष्ट है उनी से पूछ कर आप कैसे सई दिशा पकड सकते हो दास परतेक को कह रहा है कि आपकी दिशा गलत है आपका वे ओफ वर्सिप पूजा का मारग गलत है और परमान दिखा रहा है कि देखो मैं अब ये बता रहा है तो कम से कम इन परमानों को देख कर आप जी को चाहिए कि अपनी दिशा बदले और जो दास के पास वो उपलब्द है सच्चा बक्ती मारग और सच्ची साधना जो हमारे सद्गरंतों में परमानित है उसको गरहन करो अब इस दास के इस निरनाएक प्रियतन को एक परमार्थी प्रियतन को आलोचना ना समझे ये आपकी बहुत बड़ी भूल होगी जैसे ये नकली नोट चापे जाते हैं कोई नकमे टाइप के लोग दुनिया को ठगने के लिए नकली नोट बना जेते हैं चाप देते हजार का पानसो का सो का जैसे भी और सरकार उनको पकड़ती है पकड़ के फिर कैसे निरने बताती है दोनों असली और नकली औरिजिनल और डुप्लिकेट दोनों को समाचार पत्रों के मादम से टेली वीजन यानि अलक्रोनिक मीडिया के मादम से निरनाय करके बताते हैं कि डुप्लिकेट में ये डिफेक्ट है ये तरूटी है औरिजिनल ऐसा होता है तो सरकार आलोचना नहीं कर रही थी बहुत बड़ा प्रॉपकार किया नालाखों लोग ठगे जाते गरीब आदमी मारे जाते तो ये दास बस इतना ही कर रहा है अपने सद्गर्ण दिखाता हूं कि ये औरिजिनल है और ये अनुभाव इन संतों का है ये ग्यान है ये इन से मेल नहीं खाता ये डुपलिकेट है और ये संत भी डुपलिकेट है इनको चाग दो औरिजिनल नोट ग्रेन करो तो क्या ऐसा मूरख कोई होगा सामने देख कर तरफ जाना चीए फिर भी उनके कोई जू नहीं रेंग रही है तो उन्होंने भांग पी रहा की है इस अग्यान की अग्यान का नसा उनका इतना हो गया है कि उनको ये समझ हमें नहीं आ रहा है कि मैं क्या कह रहा हूं ये दास कह कह रहा है और फिर भी उनसे चिपके बैठे हैं गलत नोट को सीने से लगाए बैठे उसको फैंक और तुरंत ओरिजिनल बढ़ यागरें करे आगे पीछे तो हुआ सो हुआ आगे तो बच जाओगे अब परसंग चल रहा है ये एक हंसा देश नाम का पंथ है और जिसके परवर्तक है शिरी हंस जी माराज और उनके दो पूतर है वो तो शिरी छोड़ कर चले गए सनोनी सो छैसेटम उनके दो पूतर है शिरी सत्पाल जी माराज जिसको ये बाल बगवान कहते है उनके सरदालो और उन से छोटे हैं जो वो शिरी प्रेम रावत उर्फ बालयोगी स्वर कहलाते हैं जो अमेरीका में रहते हैं वहीं मेरिज कर रखिये यहां वो नहीं आते हैं बहुत कम आते हैं पहले तो यहां से ही स्टार्ट किया था उनोंने फिर इन दोनों भाईयों का आपस में कोई मन मुटाव होने से वो यहां नहीं आ पाते हैं बहुत कम आते हैं कभी कभी तो कहने का भाव यह है दास का कि इन्हों ने करोड़ों विक्तियों को अपने पीछे लगा रखें और इनको अध्यात्म मारका कख भी गान नहीं ना इनको परमातमा का पता कवन है ये श्री विशनु जी के पुजारी है श्री किरसंडी के अर गीता जी को सत उटा कर ले तो सो हम बन गया फिर सो नाम भी जाब का देते हैं सो बहर हम अंदर ये हांस नाम और सोहम नाम है कहीं गीता जी में सिरी मदबगद गीता अध्धाय नमबर आठ के स्लोक नमबर तेरा में गीता ग्यान दाता कहता है कि मुझ बरमका मुझ बरमका केवल एक ओम अक्सर है नथिंग ऐलस और इस ओम नाम का जाब करते हुए जो शरीर त्याक कर जाता है अन्तिम सांस तक इसका सिमन करता है तो वो ओम से मिनने वाली परमगती को प्राफ्ट होता है और ये हंस नाम देते हैं है इनका कोई विद्धान है फिर है इनका सांस तरन कुल ग्यान है अभी दिखाता हूँ आपको ये हंस योग परकास नाम की एक उस्तक है ये हंस जी माराज है योगी राज परमसंत सद्गूर देव स्री हंस जी माराज परकास से कहें स्री प्रेम नगर आसरम रजिश्टर अर्द्वार से ये कहां से छप्पी है ये है परकास से कहें स्री प्रेम नगर आसरम जवाला पुर रोड हरिद्वार से ये छप्पी किसने है मुद्र कहें राजेश्वरी फोटो सेटर्स प्राइविट लिम्टिड दो बटा पांस पंजाबी बाग नई दिली इतने ये देखिएगा दो सब्द शिरी शिरी एक सो आठ शिरी सद्गुर देव प्रम संत योगी राज शिरी हंस जी माराज आनंद कंद सचीद आनंद भगवान के शिरी करकमलों दुवारा इस गरंद की रचना हुई है ये गरंद विकर्मी संवत ये है 1988 1989 यानि सन 1931 1932 में लिखा गया और संवत 1931 यानि सन 1934 में ये छफ कर त्यार हुआ अब देख लो 1934 से और आज 2012 तक 66 वरस तो वो होगे और बारा ये 78 वरस होगे 78 वरस होगे ये ग्यान चलते और ये पढ़ते आ रहे हैं ये क्या साधना बताते हैं देखिएगा अब इस पुष्टक के 212 परिश्ट पर आपको ले चलते हैं देखिएगा 212 परिश्ट पर अन्स योग परकास है 212 परिश्ट परिश्ट पर हन्स नाम का पराण है स्वास अंदर जाता है तो स्वास के साथ सबते ही से की धवनी होती है और स्वास के बाहर आने पर हम की धवनी होती है हम और से मिलकर हन्स सबद बनता है उल्टा होने से यही हन्स सबद सो हम बन जाता है कोई बात हो या नहीं बताओ कहते हन्स का उल्टा कर ले सो हम बन गया उल्टा के करन की दूरू तजबसी देवता रखे गीताम नाम ओम नाम है नथिंग एलस ये बगवाद गड़ रखी नो ने कितना संसार डबो दिया आगे देखो इसी दो सो बारा फिष्टरम पढ़ रहे है सो हम सब्द की दावनी सभी प्राणियों के परती स्वास में होती रहती है इसी को अजबपा जाप कहते है इसका मानसिक द्धान करने में मनसिगरी सांत एम एम एक अगर हो जाता है और सह्थ समाधी लग जाती है अगरत में देखे लो यह अंसको ओंकार थोड़े का है निरी जूट बोले ओंकार कारता सर्व व्यापक, सर्व धार, सर्व निंता और सर्व पालन पॉस्टन करने वाला हंस नाम ही सब में व्यापक है इस से सब प्रानी जिंदगी को प्राप्श रहती है इसलिए यही सब का अधार है इसी के अंदर होने से हम लोग मिलकर बैठते है सब का निंतन करने वाला भी यही है स्वास के साथ सैकार और हैकार का सरुन करने से प्रान उपासना होने लगती है और इसी को आत्म सिंतन कहते है अंस सब का मूल कारण है पराणी मरने पर भी यह कहने माता है कि हन्स उड़ गया अब इनकी अकल देखो अपने आत्मा यह कहते हैं कि जब जीव मर जाता है श्री छूटा है तो इन्हों कहते हैं कि हन्स उड़ गया हन्स तो जीव फिर जीव उड़ गया और जीव का जीव जाप करें, दिखा रहे हैं तुमारी साधना को, अपने आप क्या बता रहे हैं, इन्नों कहें हांस उड़ गया, हंस मझे जीव गया, और जीव का जाप करो, यानि हंस, हंस, जीव, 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 यह कोई मंतर है, चाहिए इसने सास्तर कर लो, चाहिए दो बाग कर लो इसका, जब कोई सास्तर में सद्गरंथ पर प्रमान नहीं, सद्गरंथ हैं वेद और गीता, यह बग्जी के मारके, और प्रम पिता प्रमात्मा के दोबार आपने मुक कमल से बोला, वो सचीदानंद घरबर्म की वानी, कबीर वानी, यह परमानी सद्गरंथ है और जैसे पुराण है, यह पुराण गौड गीवन नहीं है, वेद और गीता गौड गीवन ग्यान है, पुराण क्या है स्री बिर्मा जी ने वेदों को पढ़ा, जैसा उसके बुदी ने काम किया, अपना अनुभाव और जो भी सिरिष्टी आधी उसके जीवन के बाद की जो सिरिष्टी है, वो बोली, जो गटना गटिवा सुना दी, उससे अन्य रिषियों ने सुना, उनसे अन्य ने सुना, उनसे अन्य ने सुना, और लास्ट में जिसने वो ग्यान सुना सुनाया बोला, उसके नाम से पुराण बना दी, कोई विश्मुजी का उपासकता, उस दोरा दिया तो बिर माजी से प्राप्त जैसा उसका अनुभाव का ग्यान थार स्वेम लेखक परवक्ता का अपना ग्यान वो मिला करके अठारा प्राण बुणा दिया ये दीन प्राणों का ग्यान वेद और गीता से नहीं मिलता तो यूजलेस है वो एक विक्ति विसेस का ग्यान है कि सिरिशी विसेस का ग्यान उसका अपना अनुभाव है और वो अनुभाव वेद और गीता और प्रमात्मा सचीद अनन्द गनबर्म की वाणी से नहीं मेल खाता तो यूजलेस है वो व्यर्थ है तो ये व्यर्थ क्यान है इनका अब देखिएगा ये खुद कहते हैं जब ये अंस योग परकास 212 प्रिष्टम पड़ रहे है पराणी के मरने पर ये कहने माता है कि हंस उड़ गया कोई बात है फिर अंस तो जीव उड़ गया जीव निकल गया और जीव की पूजा बता रहे हैं हंस नाम माने जीव का इस हंस यानि जीव की पूजा बता रहे है हमारे मानस अर्दय में भी हंस निवास करता है वो जीव ही रहता है अर्देम अमारी रामान हन्स की ही गाथा है हन्स की गाथा है वो तरह से रामचंदर की गाथा है यहां फिर दो सो बीस प्रिष्ट पर देखिएगा इसी हन्स योग परकास यानि इसी हन्स जी का अनुभाव है ये 220 प्रिष्ट पे यहां जाते है योग ब्यास काल में चलते फिरते सोते जागते सब समय में योगी को हंस मंतर का जाप करना चाहिए जीव का जाप करे जीव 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 हंस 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 यह देखो इस तरह अनसो अनसो सबस से बार बार फिरते रहने से उल्ट कर सो हम हो जाता है इन कितना यह वकवाद कर ले यह कोई बात है इनकी जब हंस जाप है उच्छे कुछ भी हंस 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 का अरसो हम बन गया तुम गीता को सत मानते हो गीता हम ओ मंतर है यो लाए कहां तो हमस और सोहम कबीर साहिब कहते हैं सोहम सबद हम जग में लाए और सार नाम सार सबद हमने गुप छिपाए कबीर परमेश्वर के परच्वी पर इसकर युग में परगट होने से पूरव ये सोहम सबद किसी सद्गरंथ में वेद और गीता में नहीं है तो अब इनों ने अपने उस अज्ञान मंतर को विर्थ मंतर को सोहम से जोड़ने की कूँचेश्टा किये और सोहम के भी दो बाकर लिए रहे कमाल के बाद है मोटर साइकल नद बीश्ट तोड़ ले एक पई यानियों का योज़ दर को मालो और इसने इदर ले जाओ उसका काम बगाड़ दिया तमने बढ़िया बना दी वपनी बनाई ठीक थी उसी धा ही रहना जिये था उस तभी काम करती ऐसा बठा बठा रहा है इन अग्यानी तत्व ग्यान ही नप्राणियों ने और को आगे यह योगे स्वर महरेसी मंडले स्वर आचारिय और संकराचारिय के पदप्राफ्ट कर गें इनको कैख है भी ग्यान नहीं अपने सद्गरंतों और जात्म मारका और बग्ती मारका इसी हंस योग परकास पुष्टक के प्रिश्ट नंबर 227 पर इन्होंने परमात्मा कबीर जी की वानी को अपने अग्यान को सिद्ध करने के लिए परमान में ली है और कह रहे हैं हन्स का उटा सोहम बने कर सोहम जाब करूआ कबीर साथ क्या कह रहे हैं कि अकेला सोहम जाब करने से जीवन विर्थ हो जाएगा अकेला सोहम जाब करने का नहीं है इसको सोहम सोहम जब मरे विर्था जनम गमाया वो सोहम मंतर किसी और मंतर के शाथ जोड़कर ये दो अक्सर के मंतर बन जाते हैं और वो सतनाम है दो अक्षर का मंतर उसके साथ सोहम जोड़कर वो जाब सही काम करता है पगवान का बताया हुआ और ये कभीर साहब की वाणी अपने समर्थन में ले रहे हैं और ये अंस को भी ओंकार ओम से करने की जिश्टा करते हैं, और कवीर साहब कहते हैं, ओंकार निस्टे वेहा, ये ओम नाम है ब्रहम का, कहते हैं ब्रहम भी है, लेकिन ये करता नहीं है, ये कंप्लीट गौड नहीं है, देखिएगा, ये हंस योग परकास, नाम महिमा, 227 प्रिष्ट पे, यहाँ पर लिखे हैं, आदी नाम पारस है, मन है मेला लो, ये कबीर साहब की माणी, परसती कंचन भया, और छुटत बंदन मो आदी नाम, ये सार सबद है, ये सार नाम है, आदी नाम, आदी नाम निदमूल है, और मंतर सबडार, कहे कबीर निदनाम बेन, बोड़ मुआ संसार, अब आदी नाम कौन सा है, जैसे सनातन, आदी मन, सनातन मंतर, सार नाम, सार सब्द, गीता जिद्धाय नमर 17 के स्लोक नमर 23 में, उस आदी नाम का संकेत है, ओम तत सत इती निर्देसे है, बरमने तिर्विदे समर्ते है, बरामना तेन वेदा चे यगा ते विहीता पुरा, ओम तई बिर्म का है, जो गीता जिद्धाय नमर 8 के स्लोक नमर 13 में कहता है, गीता जिद्धाय नमर 7 के स्लोक नमर 24 पत्चिस में कहता है, कि ये बुधी हीं तनसमुदाय, मुझ ऐ वेक्तम वेक्तिम आपनम मनन्ते ऐ बुधा, मुझ ऐ वेक्त को मैं छुपा रहता हूँ अपनी योग माया से, मैं किसी के समक्स नहीं आता, और ये बुधी हीं मुझे मनुश रूप में स्री किर्शन मान रहे होंगे, I am not किर्शन, वो तो किर्शन मा बोल रहे थे, फिर किर्शन जी से बाहर निकल कर, इतना शरूप दिखाया, किर्शन जी दिखे नहीं अर्दुन ने, और ये कहते हैं, बगवान जोती है, अर्दुन ने भी बगवान की जोती देखी, अर्दुन ने तो जोती परकास, उस जोत सरूप, उस साकार बगवान को देखा था, उसके सरीर का परकास था इतना, अजारों सुरियों जितना, उन्हें जोती जोती थोड़ी देखी उतों सारा कुछ देखा, अर्दुन ने भी गीता मैं, बगवान की जोती देखी थी, अर्दुन ने तो साकार नराकार, उसका परकास मेट तेदों में सरीर युक्त देखा था, तो ये कहता है कि मैं कभी किसी के समक्स नहीं आता, और गीता जे दैर नमर चार के स्लोक नमर पांस और नो में कहता, अर्दुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके हैं, तुनी जानता मैं जानता हूँ, मेरे जनम और करम अलोकी के, इसके करम अलोकी कैसे हैं, कि किसी के सामने नहीं आता, स्री कर्चन में परवेश करका गीता का ज्यान भोल दिया, और यो मा वारत अनरस करवा दिया, स्री कर्चन जी नहीं चाहते थे यो दो, वोत पी तन्य नेक विक्ति थे, सतोगणी योगत थे, सुतोबन युक्ष्टे उन्होंने तो यहां तक कह दिया था कि मैं हथियार नहीं इठाऊंगा एक तरफ मेरी सेना होगी एक तरफ मैं होगा और मैं हथियार भी नहीं इठाऊंगा ऐसा जलुम मैं नहीं करूँगा बे मतलब लड़ रही हो तो दो तीन बार सहनती दूद बन कर गया उनको समझाने के लिए आईए अब अब उन श्रधालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संसरामपाल जी महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मात पचल रही है नवस्कार सर सत्साइब क्या सुब नाम जी आपका मेरा नाम सुधीर दास सुधीर दास जी कहां से आई आप मैं ग्राम जिंदुगा तैसील वर्थना जिला इटावा उत्तर प्रदेश करेने वाला हूँ सारे परमशंत सतूर रामपाल जी महराज की सरण में आने से पहले परमशंत ही यह सोचा करते थे कि मैं जो कर रहा हूं हरी की भक्ती भी हो रही है और पेट का धंदा भी हो रहा है लेकिन संद्रामपाल जी महराज की सरण में आने के बाद यह पता चला था कि मैं तो बहुत ही पाप इखटा कर रहा हूं सरे आप कथा वाचक थे शिरिमत भगवगत कताब करते थे भगवत वीता जी की कताब करते थे और अपने आपको बहुत बड़ा विद्वान समझते थे और इस चापकी रोजिरोटी भी चलती थी और आप समझते थे कि यह भगवान की भगती भी साथ-साथ हो रही है तो फिर सर आप परम संत सद्गूर रामपाल जी महराज की संद में कैसे आए संत रामपाल जी क्शी हरसनों आने से पहले मैं कता भागवत जो करता था तो यह बड़ी लंबी कहानी है बड़ी रोचक था मैं कथा भागवत करने के उद्देश से बंबई में गया हुआ था तो ट्रेन में मैं चल रहा था वहाँ पर मुझे ये पुस्तक भक्ती सौधागर को संदेश मिली हमारी दो बेहने थी जो उस ट्रेन में जो पुस्तक बांट रही थी तो एक तो मतलब जो टेंपलेट ले लखा था उन्होंने और पीछे से दूसरी पुस्तक ले करके चल रही थी तो टेंपलेट पर मैंने देखा है कि कौन ब्रह्मा का पिता है कौन विश्नु की माता संकर का दादा कौन है इस तरीके की जो सवाल मेरे दिमाग में कभी उठे भी नहीं थे ऐसे सवाल देख करके मैं तो बड़ा हैरान रहा गया और जब मैंने पूछा मैंने कि भाई ये पुस्तक कहा मिलेगी तो उन्होंने इसारा किया कि वो पीछे हमारी बेंजी आ रही है वो आपको ये पुस्तक देंगी मैंने उसको देख करके मैंने हसना सरू किया मैंने कि ये देखो कभीर को परमेशर बता दिया पूर ब्रहम और ये ब्रहमा बिश्नु मैश को तो डालियां बता रखा इसमें तो वो हमारी बेहन जो पुस्तक लेकर के चल रही थी तो उन्होंने का कि आप क्या जानते हो कभीर साब के बारे में मैंने कि मैं सब कुछ जानता हूँ ये तो एक जुलाहा थे और लहर तारा तलाब के किनारे नीरू और नीमा को पड़े हुए मिली थे ये तो किसी बिद्वा ब्रहमडी के पैदा हुए थे तो वो कहने लगी कि आप मूर्खो मैं उस समय जैसे आज ये पैंट्सरट पर रखे हैं मैंने उस समय तो मैं कुर्टा और धोती में रहता था चोंकि मैं अपने आपको बहुत बड़ा बक्ता मानता था मैंने का कि मैं तो सब कुछ जानता हूँ आप ऐसे कहते हूँ मैं तो कथा बाचक हूँ वो हमारी बेहन बोली बोले कि आप कुछ नहीं जानते हो आप मूर्खो इस सब्द को सुनकर के मैंने अपने आपको वहां उस भरी ट्रेन में बड़ा अपमानत महसूस किया मैं ने सोचा मैंने चलो जादा बात को नहीं बढ़ाओंगा मैंने का बहन जी आपकी पुस्तक कितने किया गप बोले 10 रुपे की मैंने पुस्तक ले ली और पुस्तक को पढ़ना सुरू किया तो जहां मैं जा रहा था थोड़ी ही पुस्तक पढ़ पाई यहीं तब तक मैं वाँ पहुँच गया और उस घर में जहां जाने जहां में रोराम था वाँ पहुच गया मैं फिर उसको मैंने स्टेप बाई स्टेप जब पढ़ना शुरू किया तो कभी तो मन में आता बोले कितना घटिया लिखा इसमें तो गलत लिखा ऐसा नहीं है वैसा नहीं है बड़े दिमाग में उल्टे सीधे प्रशन आ रहे थे लेकिन फिर जैसे यसे पढ़ते गए तो बरदास जब नहीं हुआ एक जगे जाकर कि मुझे रुक जाना पड़ा उसमें लिखा था कि द्रवपती का चीर क्रश्न नहीं बढ़ाया था वो पूर ब्रम परमेश्चर कबीर साब ने बढ़ाया था तो चूंकि मैंने तो यहीं प पूछा मैंने कि आपके यहां से यह पुस्तक चपी होई है भक्ती सौधागर को संदेश बोले हाँ जी चपी होई है तो आपने उसमें प्रश्ट संख्या इतने पर यह कैसे लिख दिया है कि यह क्रश्न ने चीर नहीं बढ़ाया तो वो कहने लगे कि भगत जी बिलकुल स पुस्तक को फिर पढ़ना सुरू किया च्योंकि मैं एकादसी ब्रत भी रहता था और जैसे गीता प्रेज गोरकपुर से प्रकासित एक पुस्तक चलती है वहां से जो एकादसी महतम के नाम से तो बो पुस्तक मैं ने पढ़ी उस पुस्तक में मैं यह पढ़ रखा था कि ए भी एकादसी का ब्रती रखते थे ऐसा उसमें लिखा हुआ था तो मैं यह मानता था कि यह ब्रत सबसे सर्वस्रेश्ट है लेकिन जब यह पुस्तक पढ़ी बक्ति सौधागर को संदेज उसमें यह पता चला कि यह ब्रत रखना तो यह मना किया हुआ गीता में फिर तिये स संयोग से उस समय एकादसी ही थी उस दिन मैंने बरत कर रखा था और अपने जो भी दैने कुया पाट कर रखी जो थी वो करने के बाद में बोजन भी ने किया था जल्बी ग्रैट ने किया था अब मैं बड़ा हैरान था इतना दुखी मैं अपने आपको यह शर्टीपाई नहीं कर पा रहा था कि ये जो पुष्टक में लिखा हुआ ये सत्य है या जो मैंने अभी तक पढ़ा वो सत्य है ऐसी उधेर बुन में पूरा समय निकल गया रात हो गई अब मुझे नीद नहीं आ रही थी मैं इतना दुखी जैसे किसी को पुत्र सोक हो जाता है उससे भी ब मार्ग प्राप्त हो रहा है ये है सच्चा मार्ग वो अभी तक जिस मारग पर चल रहा था ये जूटा है विल्कुल इसको देखने के बाद में मैंने एकदम से मेरी आँख खुल गई देखा उस समय सुबह के चार साड़े-चार बजे का समय था मैं चूंकि जानता था कि य ये जो मार्ग अब पराप्त हो रहा है ये जो पता चला है ये सच्चा मार्ग है तो मैंने एक दम से अपने आपको सेट किया मैंने कि अब चाहे कुछ भी हो जाए मैं अब सतलो कासरम बरवाला जाओंगा अब जैसे ही मेरा वहां से कारक्रम समाप्त हुआ मैं जब वापस आया यहां अपने अटावा में मेरे पिता जी चूंकि संकर जी की साधना किया करते थे मैंने उनको बताया मैंने कि पिता जी आप ये साधना करते हुए ये गलस साधना है और मैं भी मैंने हजारों बार गीता पढ़ डाली थी जब गीता ध्याइसाथ इस लोक नमर 12 से लेक कराया करती थी कि ऐसा क्यों लिखा है सारा समझ तो क्रश्न भगवान की पूजा करता है और क्रश्न भगवान ही गीता का ग्यान दे रहे हैं और यहां पर लेका हुए कि मेरी इसाधना नहीं करते और फिर जब गीता ध्याइचार के लोक नमबर 34 में जब पहुंचता उसमे यहाँ मैं सोचा करता था, कि वो तत दर्शी संत कौन होगा, कैसा होगा, मैं सत्य बता रहा हूं बगाजी, कि जब मैं कहीं मंच पर बैठ करके कथा कर रहा होता, और मेरे सामने से कोई कथा सुनने के वाला कोई भी संत या महत्मा आया करता, तो मैं ये देखा करता था मेरे दिमाग में एकदम से आती कि कहीं ये वो तत्त वर्शी संत तो नहीं है जो गीता जी का ग्यान दे रहे हैं ऐसे मतलब जो बताया कि उस ग्यान को जाकर के परमात्मा ग्यान को उनसे जाकर के समझो लेकिन पढ़ते रहते थे समझ में कुछ नहीं आता था करशन भगवान को अपना इश्ट मानते थे कई बार में करशन भगवान के सामने बैट करके रोया करता था कि हे परमात्मा आप तो कुछ भी करते हो कुछ भी कर सकते हो आप तो सुख के दाता हो लेकिन मुझे सुख नहीं मिला था मेरे पिता जी जो संकर जी की साधना करते थे सारा जीवन उन्होंने बगएर नाहेद हुए कभी जल भी ग्रहनी करते थे इतना मतलब बक्ती करते थे संकर भगवान की और उनके जीवन पर अगर हम थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहेंगे कि उनके जीवन में कभी सुख नहीं मिला जब उन्हें किसी प्रकार का कोई सुख नहीं मिला भक्ती इतनी जादा करते थे लेकिन आध्यात्मिक लाब तो बहुत दूर रहा बैसे भी कोई उनको लाब नहीं हुआ भरी जवानी में उनकी आँखें खराब हो गई इतने दुखी रहते थे साधना करते थे फिर भी आगे चल करके धीरे-धीरे हम दो भाई थे हमसे बड़े भाई जो थे वो ही हमारे भाई और भावी दोनों लोग चल बसे उनके जीवन में इतना कस्ट आया इतना कस्ट मिला उने कभी कोई सुख नहीं मिला क्योंकि इतना उनको दुख मिला और भक्ती फिर भी चलती रही मेरी माता जी भी सेरा वाली की बक्ती करते थे और हम भी बच्पन से ही पता नहीं कैसे अपने को सेट किये हुए थे क्रश्न भगवान को विश्नु भगवान को इस संकर जी की ऐसी साधना हमारे घर में चल रहे थे हम भी उसी साधना को कर रहे थे लेकिन उस साधना से ना तो मुझे कोई लाब हुआ ना हमारे परवारवालों को, उल्टा कस्ट पर कस्ट ही आते रहे और हम प्रार्थना किया करते थे कि मालिक मुझे सुक दे जब मैं कथा भागवत करने लगा, तो मैंने ये सोचा कि मेरे उपर अब करशन भगवान ने बड़ी दया की है क्योंकि अब तो ये हमारा दंदा भी चलने लगा था, पैसा भी मिलता था, इज़्यत, सम्मान, सब कुछ मिलने लगा तो अब मेरी समझ में ये आ रही थी, कि मेरे इन करशन भगवान ने ही मुझे सब कुछ दे रखा है सारा सुक दे दिया, ये सुके दाता हैं, लेकिन फिर भी मन में कहीं न कहीं असांती जरूर रहती थी तो मैंने अपने पिताजी से आकर के बताया, मैंने कि पिताजी जो आप साधना कर रहे हो ये तो इसमें पुस्तक में लिखा हुआ कि सब गलत साधना है जब मैंने उस पुस्तक को पढ़कर के उनको सुनाया पहले तो वो नहीं माने वो लेक बिल्कुल जूट है ये लेकिन जब मैंने क्रम से उस पुस्तक को पढ़कर के सुनाया सरश्टी रचना पढ़के सुनाई तो सारी कहानी उनके समझ में आई पिता जी को इतनी तरब बनी कि चलो जल्दी करो उस समय हम उनको ले करके और सतलोग आसरम बरवाला के लिए चले तो हमारे गाउं के और भी भगत लोग चल दिये लगवग 12-15 लोगों को ले करके हम यहाँ पर आ रहे थे जैसे ही हम रोतक में पहुँचे तो रोतक में उतर करके हमने देखा मैंने चलो अब ट्रेन का पता करता हूँ यहां से कितने बज़े मुझे ट्रेन मिलेगी वो रोतक की जो ट्रेन थी वो उदर विवानी की तरफ जा रही थी इसलिए मुझे वो छोड़नी पड़ी तो लोगों ने बताया कि आपको यहां से ट्रेन मिलेगी जीन के लिए आपको जीन जाना है तो मैं अब प्रेन का पता करने के लिए जैसे ही गया वहां पर तब तक कुछ काल के ऐसे दूत लग गए कुछ वहां पर आकर के हमारे जो साथियों को उन्होंने ब्रहमित कर दिया अरे के आप कहां जा रहे हो उन्होंने बताया कि मैं बरवाला जा रहा हूं रामपाल जी महराज के आसरे में जा रहा हूं कह रहे थे, बोले कि मेरी भक्तमती एक बार करौथा आस्रम में चली गई थी, और उनको वहाँ पर परसाद दे दिया था, मैंने वो परसाद, उनको ग्रैड नहीं करने दिया, भैस की नांद में फैंक दिया, तो वो मूर कह रहा था, कि वो भैस हूटा तोड़कर के सतलोग आ बिस्वास किया, आप यहां तक आ गए, अब इन लोगों पर बिस्वास कर रहे हो, ऐसा न करो, आप पहले मेरी बात मानो, चलो हम जड़ तक चलेंगे, जहां सचाई का मतलब पता लगा कर आएंगे, बास्ता में सचाई क्या है, तो कुछ लोग नहीं माने वो के नहीं हम त से स्टेंड पर खड़ा हूँ, तो यहां सतलोक आसरम की, वहां गाड़ी लेकर, जैसे ही पहुंचे भगजी हमारे, हम लोगों को लेकर आए, तो मन में बड़ी सांती आई, कि भाई जी तो बहुत अच्छे लोग हैं, अब जैसे ही, हमने अपने आपको यह सेट कर रखा थ सतलोक आसरम में पहुंचेंगे, तो वो कोई जादू तांत्रिक होंगे, वो कुछ खाने पीने के लिए सामन देंगे, जैसे उन्होंने बताया था, तो हम खाएंगे नहीं, चलो देख लेंगे वहां पर, लेकिन जैसे ही सतलोक आसरम बरवाला में जैसे ही प्रवेश किया, वो पुराना वाला जो दौलत पर रोड पर आसरम है, उसमें जैसे ही प्रवेश किया, मैंने वहां पर अपने बहुत से लोगों को देखा, ऐसा लगा कि इन लोगों को से हम पता नहीं कितने दिनों से परचित हैं, कितने दिनों से इनको जानते हैं, एक भगत जी हमारे पा के बाद में मालिक ने मेरे साथ बहुत चमतकार किया, सर, प्रमशन सद्गुर्रामपाल जी महराज की शर्ण माने के बाद, आपको क्या लाब मिला, सबसे बड़ा तो लाब हुझे ये मिला, कि जब हम लोग सतलोक आसरम बरवाला पहुँचे, और सद्गुर्देव जी से उपदेश लेने के बाद में दर्सनों के लिए जब गए, पिता जी मेरे साथ थे, चूँकि मेरे पिता जी मैंने आपको पहले बताया, बगजी उनको दिखाई ने देता, आके खराब हो चुकी है, तो मैंने क्यों अंगली पकड़ करके दर्सन के लिए ले गया, तो मेरे पिताजी सद्गुर्देव की चरड़ों में फूट फूट कर रोने लगे, वो कहने लगे, बोले बेटा, आप क्यों रोते हो, तो जब ये सब्द मैंने सुना, कि ये मेरे पिताजी की उमर उनसे ज्यादा लग रही थी, और उन्होंने बेटा सब्द का, तो मेरे दिमाग म तु आ गया है, तेरा उधार हो गया, मेरे पिताजी फूट फूट कर रोने लगे, वो कहने लगे, क्यों रोते हो, तो पिताजी ने कहा, कि मेरी उमर पूरी बिर्थ चली गई, तो उन्होंने का, नहीं नहीं, मैंने आपकी 20 वर्स की उमर और बढ़ाई है, तो मैंने उस सम परमात्मा ने यह सब्द बोला था, मैं मुझे उस पर विश्वास था, कि कोई भी संत होता है, जो परम संत होते हैं, सद्गुरु होते हैं, वो जूट नहीं बोलते हैं, जो कह देते हैं, वो सत्य होता है, मैंने तुरंद सतलोक आसरम बरवाला में फौन लगाया, और उनक बताया, मैंने भगजी, मेरे पिता जी की हालत ऐसे ऐसे बहुत ज़्यादा खराब हो रही है, तो उन्होंने कहा कि अमरत जल और परसाद जो रखा है, उसको दे दो, और दंडवत प्रडाम करने के बाद में परमात्मा से प्रार्थना करो, और जितनी जल्दी हो सके, आप स सद्गुर्दी देव जी के चरड़ों में दंडवत प्रडाम किया, और इस तरीके से मालक ने आज तक, अब मेरे पिता जी को किसी प्रकारी कोई दिक्कत नहीं है, और जैसा उन्होंने कहा था कि उनकी उमर बढ़ाई है, वो बिलकुल स्वस्त हैं, इस समय उनकी उमर लग ये बैलों को चारा खिलाने के लिए ये नांद जो बना रखी होती है, उसके और बीच में एक खूटा गड़ा हुआ था, उनके दोनों के बीच में गिरा, अगर मालीजिए सिर उसकी उसमें लगता पकी चटांसी थी, तो सिर फट जाता तो उसकी मृत्ती हो जाती, अगर उसकी जयन बचाई, और एक दिन छोटा बेटा मेरा, यहां सतलोक आसरम बरवाला में आया हुआ था, मेरी माता जी के साथ में, और यहां से जब जो लोग बापस जा रहे थे, चूंकि इटावा रेलवे स्टेशन पर इनको उतर ना था, लेकिन माता जी तो उतर गई, वो चोटा बेटा ट्रेंड से नहीं उतर पाया है, और माता जी इस तरीकिस बहुत ज़्यादा रो रही है, तो मैंने उनसे का कि माता जी से आप कहो कि वो चुप चाप घर जाए, वो परमातमा का बच्चा है, वो मेरा बच्चा नहीं है, मालेक अपने अप दया करेंगे, वो चिंता ना करो, चूँकि मैं घर पे था, तो ये फॉन पर बारता हो रही थी, हमारे पडोसी और लोग सुन रहे थे, तो उनको पता चला बो क्या हो गया है, तो मैंने का मैंने ऐसे ऐसे चोटा बेटा जो है, वो ट्रेंड में बैठा चला गया, वो तर नहीं पाया है, तो लोग हसी उड़ाने लगे, खिली करने लगे, कि आप तो कहते हो, आपके परमात्मा है, संतरामपाल जी महराज, तो अब देखो, आप परमात्मा होंगे, तो मैंने के आप चिंता ना करो, आप ऐसा मत बोलो, आप नहीं जानते हो, वो परमात्मा ही है, और अभी बच्चा देखना थोड़ी दिर बाद अपने आप बापस आ जाएगा, और मैं इस विस्वास के साथ, मैं तो बिल्कुल द्रड़ हो गया था, मैंने कि कुछ नहीं होगा, वो अपने आप परमात्मा दया करेंगे, और मैं चाह करके भी कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन कुछ लोग कह करने लगे, अरे आप जाकर के आगे देखो, अगली स्टेशन पर साइद उतर जाए, मैंने कि मुझे कोई टेंसन नहीं है, लेकिन फिर भी जब जादान लोगों ने कहा, हमारी बक्तमती बड़ी दुखी होने लगी, मैंने कि आप चिंता ना करो, आज माले की दया से पूर मैंने माता जी को कहाँ छोड़ दिया, वो कहने लगे माता जी इताबा मुटर गई थी, मैं उतर नहीं पाया, मैंने कि आप कहाँ उतरे हो, तो अगला इस्टेशन जो था, वो वहाँ उतर गया, जैसे वाली चोटा सा बालक था, और उससे कोई कहरा हो, बेटा, यहाँ उतर चले गए, मैं समझ गया कि यह परमात्मा का ही काम है, यह कोई जीब की ताकत नहीं ऐसा नहीं कर सकता है, और मेरे साथ में, मेरी स्वेम उमर बढ़ाई मालिक ने, मैं एक बार बेंड जले से लोट करके, अपने एटाबा आ रहा था, मारूती बेन में आगे बैठा हुआ थ 60-65 की स्वेट में मारूती बेन, ड्राइवर ने उसको बहुत कंट्रॉल किया, लेकिन पता नहीं उसकी स्टेरिंग फेल होगी, क्या हो गया, वो सीधी जाकर के एक दीवार में घुस गई, तो आगे का जो डैस बोड था में, आगे आगे ही बैठा हुआ था, जो अब तेरी मरत्यु निश्चेत है, उसी समय जैसे मानलो मुरे से कोई कह रहा है, कि बेटा सतनाम का जाप कर, मैंने सतनाम का जैसे ही जाप किया, अभी दो मिनट ही हुए थे, एक दम से सरीर में चेतना हुई, जैसे मानली मैंने अपने आपको महसूस किया हो, कि कोई मुझे नीचे से एक दम से आसीर बात दे करके, बिल्कुल वो परमात्मा की दया थी, कि मैंने सरीर बिल्कुल सही है, मैंने अपने आपको सही महसूस किया, कि टांगें भी सुरच्चे थे, और भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, अब क्या हुआ मुझे चूँकी मैं फस ग था, उससे मैंने अपने जीवन, चूंकि दिखाया करते थे पहले ऐसे दाड़ा बनी रहती थी, तो उसने मुझे बताया था, बोले बेटा, आपकी 35 वर्स की आयू में मृत्यू हो जाएगी, तो मैंने जूट माना था, और उसने ये भी कह दिया था, कि आपके भाई की भी मृत्यू 35 वर्स में होई है, और आपकी ये मृत्यू 35 वर्स में होगी, उस दिन मैंने जब बो दिन तुरंत मुझे याद आ गया, उस दिन दास ये पूरा 35 वर्स का हो चुका था, तो मैंने समझ लिया कि ये मालक ने दया की, आज मेरा मृत्यू योग था, इस तरीके से परम संद्गू रामपाल जी महराज सेना मुपदेश लेने के बाद, आपको बहुत से लाब मिले, आपको जी उन्दान भी मिला, आपके बच्चों को जी उन्दान मिला, आपके पिदाजी को भी जी उन्दान मिला, तो सरे भग समाज को आप क्या संदेश देना चाहते हैं सबसे पहले तो मैं साधना चेनल वालों का बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने सच्चाई हम लोगों तक पहुँचाई हम लोगों को पता ही नहीं था कि बास्तम में सच्चाई क्या होती है और साधना चेनल वालों का मैं बहुत ही आभारी हूँ और खास तोर से मैं अपनी बेहन नेहा सर्मा का धन्यवाद करना चाहूँगा कि जिस तरीके से उन्होंने हम लोगों के सामने उस कारेकरम को जो पेस किया है उससे लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है और साधना चैनल वालों का इतना धन्दबार करना चाहूँगा कि उन्होंने सच्चाई को हम लोगों तक पहुँचाया और मीडिया का काम भी यही है कि सच्चाई को सामने पहुँचाई और भक्त समाज को ये संदेश देना चाहूँगा कि जो भी आज हमारे भाई, जो राम, कृष्ण, बिश्ण, इनकी चक्र में पड़े हुए हैं, जो हमारी तरीकी से कथा बाचक बन करके अपने आपको बहुत-बड़ा बिद्वान कह रहे हैं, मैं उनसे बार-बार प्रातना करना चाहूँगा, कि आप यहां सतलोग आस्रम ब बाद आपको कल्यार हो सकता है, नहीं तो कोई भी क्लियार संबब है, यह जूटी कथा भागबत करने से, या किसी तरीके से अपने आपको बिद्वान साबित करने से, अपने आपको नेस्जीत करने तो मैं आप यह पूर बज्ञुन के संसकार आपके हैं, जो आपको मिले हुए हैं तो मैं आप से प्रार्थना करना चाहूंगा कि जो लोग भी साधना चैनल के माध्यम से हमारी इस बात को सुर रहे हैं मैं सबसे ये संदेश पहंचाना चाहूँगा कि बहुत जल्दी सीग्र अती सीग्र बिना किसी पल को गमाये हुए सतलोक आस्रम बरवाला जिला हिसार हर्याना में आईए और सत्वुर्देव रामपाल जी महराज से नाम दीचा लेजिए और अपना कल्यान करवाईए चत साहिए आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज जी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatguru.org संत रामपाल जी महराज जी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत रामपाल जी महराज जी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880-541